हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है सॉल्यूशन। हम यहाँ टीचर्स ट्रेनिंग से जुड़े हुए सामग्रियों की चर्चा करते हैं। तो आज हम लाए हैं action research. इससे पहले कि आप यह वीडियो देखें, हम आपसे आग्रह करते हैं कि अगर हमारा चैनल आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ हमारा वीडियो पसंद आता हो तो लाइक करें और नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक करें। चलिए शुरू करते हैं आज का action research जो पर्यावरण विषय पर आधारित है और इसमें हम देखेंगे तरह तरह के पक्षी अर्थात पक्षी के ज्ञान को हम बढ़ाएंगे। तो विषय सूची से शुरू करते हैं। तो विषय सूची है क्रियात्मक शोध का शीर्षक, क्रियात्मक शोध का परिचय, पक्षियों के विज्ञान से अज्ञानता का कारण, समस्या दूर करने के उपाय, योजना का निर्माण, योजना का क्रियान्वयन, प्रयास से पूर्व के आंकड़े, प्रयास के बाद के आंकड़े, आंकड़ों का विश्लेषण तथा परिणाम, इन पर हम चर्चा करेंगे। तो आइए एक एक करके इन पर हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले है क्रियात्मक शोध का शीर्षक जो है तरह तरह के पक्षी। आइए अब देखते हैं क्रियात्मक शोध का परिचय। यह क्रियात्मक शोध जो है बच्चों में विभिन्न तरह के पक्षियों से परिचित कराना है, साथ ही साथ बच्चों के पक्षियों के विभिन्न के क्रियाकलापों के बारे में जानकारी देना है, वातावरण में उनकी भागीदारी और उनके अंग संरचना आदि के बारे में जानकारी देना ही इस क्रियात्मक शोध का मुख्य उद्देश्य में से एक है। तो देखते हैं पक्षियों के विज्ञान से अज्ञानता का मुख्य कारण क्या-क्या होता है जो बच्चों में पाया जाता है। तो ये देखते हैं कि पक्षियों के अंगों के बारे में सही जानकारी नहीं होती है बच्चों को। जैसे वो पंखों के बारे में, पंजों के बारे में, चोंच के बारे में जानते तो हैं पर उनके असल चीज़ों को नहीं जान पाते हैं। जैसे चोंच जबड़े का रूप होता है, पंजे और डायना क्या होते हैं वगैरह वगैरह। इसके बाद है कि उनके कार्य क्या हैं, उनके विभिन्न प्रकार क्या हैं, पक्षियों में जो अंगों में भिन्नता पाई जाती है या फिर उनके व्यवहार में जो परिवर्तन आता है, इनसे वो अज्ञान रहते हैं। तो ये अज्ञान जो है इसको हम दूर करने का प्रयास करेंगे। तो देखते हैं कि किस प्रकार हम इसे दूर कर सकते हैं। इसके दूर करने के उपाय निम्नलिखित है कि सबसे पहले पक्षियों, पक्षियों के अंगों के बारे में बच्चों को बताएंगे, पक्षी से परिचय कराएंगे, पक्षी के अंगों के कार्यों के बारे में जानकारी देंगे, पक्षी के विभिन्न प्रकार की समझ देंगे, पक्षियों के अंगों में विभिन्नता का ज्ञान देंगे, पक्षियों के अंगों में विभिन्न व्यवहार जो होते हैं, परिवर्तन जो होते हैं, उनके बारे में ज्ञान विकसित करेंगे। इसके लिए हम अपनी योजना का निर्माण करेंगे। योजना किस प्रकार बना सकते हैं कि हम अपने कक्षा में जो क्लास फोर में तरह तरह के पक्षी अध्याय है उसको हम पढ़ा करके इस योजना का निर्माण कर सकते हैं। विभिन्न प्रकार के पक्षियों के चित्र का प्रदर्शन करके, पक्षियों के विभिन्न अंगों से परिचय करा के और उनकी विशेषता को समझा करके, विभिन्न पक्षियों के अंग तथा उसके व्यवहारिक कार्य को समझा करके हम यह कार्य सफल कर सकते हैं। तो चलिए योजना का क्रियान्वयन हम किस किस तरह से करेंगे। तो हम अपने कुछ कार्य को लिखे हैं तो उन कार्यों को और अलग-अलग विधि है जिसका उपयोग किया जाएगा और उसी तरह से इस क्रियात्मक शोध को सफल बनाने का प्रयास किया जाएगा।
इसके लिए तरह तरह के पक्षी अध्याय का अध्ययन कराया जाएगा। इसके लिए हम प्रदर्शनी विधि, समूह कार्य विधि, व्यक्तिगत कार्य विधि, किसी अन्य विधि का भी सहारा ले सकते हैं। फिर विभिन्न प्रकार के पक्षियों से परिचय कराने के लिए प्रदर्शनी विधि का उपयोग कर सकते हैं। पक्षी के अंगों से के बारे में बता सकते हैं, पक्षी के अंगों के कार्य के बारे में बता सकते हैं। साथ ही साथ हम इनके लिए अपना समय विद्यालय के अनुरूप लेंगे। और इसके अलावा हम विभिन्न पक्षियों में अंगों में अंतर जो होते हैं, पक्षियों के भोजन की समझ और बच्चों के लिए कोई परियोजना कार्य भी दे करके अपनी योजना का क्रियान्वयन करेंगे और इनके लिए समय निर्धारित करेंगे। आइए अब देखते हैं कि सीखने की योजना जो आपको हमारे इस चैनल पर मिल जाएगा, आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो आइए अब देखते हैं आगे। आइए अब चलते हैं क्रियात्मक शोध के अगले चरण में, जिसमें हम पक्षी के से परिचय कराएँगे बच्चों को। इसके लिए हम प्रदर्शनी विधि का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी तो हमने ज्ञात प्रजातियों में दस हज़ार प्रजाति जानते हैं, ना जाने कितने लुप्त भी हो चुके हैं, परंतु जो ज्ञात हैं उन सुंदर पक्षियों के बारे में हम जानते हैं जो विभिन्न प्रकार के होते हैं और जल से लेकर हवा और ज़मीन पर हम उन्हें देखते रहते हैं। कुछ पक्षी तो ऐसे होते हैं जो जल में अढ़ाई सौ मीटर तक डुबकी लगा सकते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पक्षी विभिन्न प्रकार के होते हैं और उनका अलग-अलग व्यवहार होता है। तो हम अपने कक्षा में विभिन्न प्रकार के पक्षियों को चार्ट के माध्यम से बता सकते हैं कि कौन किस तरह के पक्षी होते हैं। जिस तरह से यहाँ पर आप चार्ट देख रहे हैं और इन चार्टों में अलग-अलग तरह के पक्षी हैं, उसी तरह से इन बच्चों को हम इनके बारे में बताएँगे। इसके बाद हम पक्षियों के अंगों के बारे में बताएँगे, जो अंग इस प्रकार हैं कि देख सकते हैं चोंच, सिर, पुपिल, मेंटल आवरण, स्कैपुलर आवरण, ये सब जो है अलग-अलग तरह की चीज़ें हैं जो इनमें देखने के लिए मिलता है। इसके बाद पक्षी के चोंच की विशेषता बताएँगे कि किस प्रकार के चोंच चोंच होते हैं। चोंच जो होते हैं अलग-अलग पक्षियों में अलग-अलग तरह के हो सकते हैं, वो उनके व्यवहार को भी प्रदर्शित करते हैं। जैसे कुछ पक्षी जो होते हैं कीड़े खाते हैं, कुछ फूल को चूसते हैं, कुछ मछली खाते हैं, कुछ मांस खाते हैं, कुछ नोचने वाले होते हैं। तो इस तरह से अलग-अलग चीज़ों को हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद हम पक्षी के पंजों के बारे में समझ सकते हैं कि अलग-अलग तरह के पंजे होते हैं और इन पंजों से भी हम पक्षी के बारे में जान सकते हैं। इनके विशिष्ट पंजे जो होते हैं वो इनके कार्यों में और इनके व्यवहारों में सहायक होते हैं। तो हम पक्षी का जो पैर होता है वो देख सकते हैं कि वो किस प्रकार का होता है, हड्डी होता है और अक्सर पक्षियों के जो हड्डियाँ होती हैं बहुत हल्के होते हैं।
इनमें हम देख सकते हैं कि विभिन्न प्रकार के जो पक्षी होते हैं, इनके पैर के जो उंगलियाँ होती हैं अलग अलग बनावट की होती हैं। कुछ के आगे तीन निकले होते हैं और एक पीछे होते हैं। अक्सर पक्षियों के जो होते हैं वो चार ही उंगलियाँ होती हैं, जिसमें से कभी दो आगे, कभी दो पीछे। तो ये जो होता है पकड़ बनाने के लिए अलग अलग तरह से इस्तेमाल होते हैं। कुछ जो है टहनी पे बैठने के लिए, कुछ होते हैं जो पक्षी जो होते हैं वो सांपों को पकड़ने के लिए, चूहों को पकड़ने के लिए, अपने शिकार को पकड़ने के लिए काम आते हैं। तो अलग अलग जो पक्षी होते हैं उनके यहाँ अलग अलग पैर पंजे होते हैं और उन पंजे से वह अलग अलग तरह से कार्य करते हैं। इन कार्यों को हम यहाँ पर देख सकते हैं विस्तृत रूप में। इसके लिए विकिपीडिया का भी सहारा लिया जा सकता है और इसमें लगभग विकिपीडिया का ही सहारा लिया गया है और अपना ज्ञान अलग अलग चीज़ों से ले सकते हैं। इसके बाद हम परियोजना कार्य करेंगे और परियोजना कार्य में हम देख सकते हैं कि कुछ परियोजना है, जैसे पक्षियों के चित्र बनाकर, पक्षी के चित्र, अंगों के बनावट का व्यवहार विश्लेषण कराकर, पक्षियों के आहार और वातावरण से विश्लेषण करा करके भी किया जा सकता है। आइए अब देखते हैं प्रयास के पूर्व के आंकड़े, जो इस प्रकार हैं कि निम्न स्तर के बच्चे 20, मध्यम स्तर के बच्चे 10 और उच्च स्तर के बच्चे 10 हैं। कुल जो है 40 बच्चे हैं, उनमें उच्च स्तर के जो है 10 ही बच्चे हैं। तो आइए देखते हैं कि इसका जो आलेख बनेगा वो किस प्रकार बनेगा। ये देखिए वृत्त के रूप में इसके हम देख सकते हैं कि किस प्रकार है। तो बहुत ही, और ये डंडा लेख है जो दर्शाता है कि बच्चे जो हैं निम्न स्तर में बहुत अधिक हैं, तो इन्हें हम बढ़ाएंगे। तो प्रथम प्रयास करेंगे और अपने प्रयास में हमने पाया कि बहुत सारे बच्चे जो है उच्च स्तर पर पहुंचे हैं। लगभग 50% बच्चे जो हैं उच्च स्तर पर पहुंच चुके हैं। मध्यम स्तर में 15 बच्चे हैं और निम्न स्तर में 5 बच्चे हैं, जिसका हम पाई चार्ट देख सकते हैं और डंडा लेख भी देख सकते हैं। तो इस प्रकार से क्या है कि बच्चों को हम अपने आंकड़ों के हिसाब से देखते हैं कि हम अपने प्रयास में और कितना मेहनत कर सकते हैं। तो अब हमें द्वितीय प्रयास की ओर जाना होगा, क्योंकि प्रथम प्रयास से आंकड़े अच्छे नहीं आए हैं। तो द्वितीय प्रयास के बाद हम देखते हैं कि उच्च स्तर में 30 बच्चे, मध्यम स्तर में 8 बच्चे और निम्न स्तर में 2 बच्चे हैं, जिसका वृत्तीय रूप में हम चार्ट देख सकते हैं कि इस प्रकार है। तो निम्न स्तर में बहुत कम बच्चे हैं और मध्यम स्तर में भी कम बच्चे हैं और अधिकतर जो है उच्च स्तर में आ चुके हैं। ये डंडालेख भी दिखा रहा है। तो हम आते हैं इसके बाद आंकड़ों का विश्लेषण करते हैं। आंकड़ों के विश्लेषण में हम पाते हैं कि जो प्रयास किए गए हैं वो प्रयास से पूर्व से आंकड़े अच्छे दिखा रहे हैं और द्वितीय प्रयास के बाद बहुत अच्छे आंकड़े हैं। तो इस प्रकार देखते हैं कि द्वितीय प्रयास के बाद जो उच्च स्तर के बच्चे हैं बहुत अधिक रूप में आते हैं। तो इस तरह से हम परिणाम की चर्चा कर सकते हैं। परिणाम में हम पाते हैं कि जो हमने क्रियात्मक शोध किया है वो सफल रहा और बच्चे जो है पक्षी और पक्षी विज्ञान से अपने आप को समझ और अपने ज्ञान में विकास कर पाए हैं। इसी के साथ हमारा यह वीडियो समाप्त होता है।
अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक करें, अगर नहीं पसंद आता हो तो डिसलाइक करें। तो मैं आपको पुनः धन्यवाद कहता हूँ और यह वीडियो समाप्त करता हूँ।